सुत्रधार में आज सबसे पहले हम बात करेंगे मध्यप्रदेश में बची हुई नो लोगसभा सीटों की बीजेपी कॉंग्रेस के लोगसभा उम्मीद्वारों की सुची जल्द आ सकती है कॉंग्रेस जल्द अपने उम्मीद्वार घोशित कर जीत की उम्मीद्वारों का टोटा नजर आ रहा है वहीं बीजेपी उम्मीद्वारों का फैसला केंद्रिय नेतरतों के हिसाब से होगा केंद्रिय नेतरत्र ने अंधिकास सीटों पर अपने उम्मीद्वार तैक कर लिये हैं केंद्रिय चुनाव समिती को उस पर अंतिम मुहर लगानी है हाला कि कुछ सीटों पर बीजेपी नए युवा और महिला उम्मीद्वार तलाश रही है आईए तीसरी कड़ी में हम आपको बताते हैं मध्यप्रदेश की नो लोग सबा सीटों पर संभावित उम्मीद्वारों के नाम इससे पहले हम पिछली दो कड़ी में 20 सीटों पर बीजेपी और कॉंग्रेस के संभावित उम्मीद्वार बता चुके हैं देखिए हमारे विशेश समवाद दाता अरुन तिवारी की ये रिपोर्ट कॉंग्रेस को हारों का सहारा बीजेपी को चाहिए नए चेहरे कॉंग्रेस के पास इन 9 सीटों में से एक भी सीट नहीं है हला कि कॉंग्रेस को आदिवासी सीटों पर कुछ उमीद की किरन नजर आ रही है वहीं बीजेपी को सीधी सतना और दमों में नए चेहरों की तलाश है हला कि सीधी से एक बार फिर रीती पाठक का नाम भी चल रहा है रीती पाठक हाल ही में सांसत से विधायक बनी है लेकिन उनको कैबिनेट में शामिल नहीं किया गया इसलिए हो सकता है कि उनको फिर से सीधी से चुनाव लड़वाया जाए सतना से गनेश सिंग की जगा पार्टी नए चेहरा चाहती है गनेश सिंग विधान सबाद चुनाव हार चुके है दमो की सीट भी पहलाद पटेल के विधायक बनने से खाली हो गई है पहलाद पटेल मंत्री है इसलिए उनको पार्टी चुनाव नहीं लड़वाएगी दमो से किसी लोधी नेता को टिकेट मिल सकता है आईए अब आपको दिखाते हैं प्रदेश की नौ लोग सबाद सीटों पर बीजेपी और कॉंग्रेस के संभावेतों मिद्वार सबसे पहले बात करें खरगौन की तो खरगौन से कॉंग्रेस को मिद्वार हो सकते हैं बाला बच्चन, कॉंग्रेस के वरिष्ट विधायक है, पूर्व मंत्री, बड़ा आदिवासी चहरा माने जाते हैं ग्यारसी लाल रावत, पूर्व विधायक, विधानसभा चुनाव में टिकेट काइट लिया गया था बात कर लें बीजेपी की, तो बीजेपी यहां से गजेनिल सिंग पटेल को टिकेट दे सकती है, मौजुदा सांसद भी यही है बात करें मनसौर की, तो मनसौर से कॉंग्रेस की उमिद्वार हो सकती है, मिनाक्षी नकराजन, पूर्व सांसद रह चुकी है, युवा महिला नेता है, और राहूल गांधी की करीबी मानी जाती है अगला नाम है, सोमिल नाहटा का, पूर मंत्री के बेटे हैं, टिकेट की प्रबल दावेदारी कर रहे हैं बात कर ले अगले नाम की, तो अगला नाम है भानुपरताप सिंग राठोर, युवा राजपूत नेता है, करणी सेना से आते हैं, युवाओ में पैट है बात करें बीजेपी की, तो बीजेपी मंसौर से सुधीर गुपता को टिकेट दे सकती है, मौजुदा सांसत भी यहीं है यश्पाल सिसोधिया, मंसौर से तीन बार के विधायक है, लेकिन विधानसवा चुनाव हार गए थे देविलाल धाकर, पार्टी के पुराने और सक्रिये नेता माने जाते हैं, इनका भी नाम चल रहा है आए सीधी की तरफ तो सीधी से कॉंग्रेस के उमिद्वार हो सकते हैं, कमलेश्वर पटेल, पूरू मंतरी रह चुके हैं, OBC चेहरा हैं, AICC में शामिल हैं, विधानसवा चुनाव हार गए थे बात करें BJP की, तो BJP यहां से रीती पाठक को दोबारा मौका दे सकती है, दोबार की सांसद रह चुकी हैं, अगर रीती पाठक को टिकेट नहीं दिया जाता, तो फिर BJP किसी नए चेहरे की तलाश कर सकती है आते हैं सतना की तरफ, तो सतना से कॉंग्रेस की उमिद्वार हो सकते हैं, सिद्धार्थ कुश्वाहा, दो वार के विधायक हैं, गड़े सिंग को हरा कर चुनाव जीता था, कमलनाथ की पहली पसंद माने जाते हैं बात करें दिलिप मिश्रा की, तो ब्रामन चेहरा हैं, ब्रामन बाहुल सीट भी सतना है, मनीश तिवारी, ब्रामन चेहरा हैं, ब्रामन बाहुल सीट है, छेत में सक्रता भी इनकी अच्छी खासी है बात करें बीजेपी की तो बीजेपी यहां से गणे सिंग जो की सिटिंग सांसद है उनकी जगा पर किसी नए चेहरे को मौका दे सकती है आते हैं रीवा की तरफ तो रीवा से कॉंग्रेस के उमिद्वार हो सकते हैं अब हैं मिश्रा, विधायक हैं, दबंग नेताओं में गिंती की जाती है, अजय मिश्रा, महापौर हैं, अगला नाम आता है कविदा पांडे का, ब्रामन महिला नेता हैं, लंबे समय से टिकेट की दाविदारी कर रही हैं, छेतर में अच्छी खासी पकड़ रखती हैं बात करें बीजेपी की, तो बीजेपी यहां से मौजूदा सांसर जनारदन मिश्रा को ही अपना मिद्वार बना सकती है बात कर लें दमों की, तो दमों से कॉंग्रेस के उमें द्वार हो सकते हैं आपकेश नायक, पूर्वे विधायक रह चुके हैं, पूर्व मंत्री का पद भी समाल चुके हैं, विधान्सबा चुनाव हार गए थे, तरूवर लोधी, पूर्व विधायक हैं, इस्टिकेट की प्रवल दाविदारी भी कर रहे हैं, बात करने बीजेपी की, तो बीजेपी यहां से पहलाद पटेल की पसंद से नया चहरा उतार सकती है या फिर पहलाद पटेल को जो की दमों से लगातार सांसत रहे लोधी बाहूल छेतर भी है और अब प्रदेश शरकार में मंत्री भी है तो हो सकता है इन्हें भी लोकसवा का चुनाव लड़वा दे बात करें गोपाल भारगव की प्रदेश के सबसे पुराने और सबसे जादा बार के विधायक है मंत्रिपत नहीं मिला था छेतर में अच्छा खासा प्रभाव रखते हैं बात करें बीजेपी की तो बीजेपी राजगर से रोडमल नागर को टिकेट दे सकती है बात करें रतलाम सीट की तो रतलाम से कॉंग्रेस के उमिद्वार हो सकते हैं कांतिलाल भूरिया आदिवासियों का चहरा माने जाते हैं लगातार सांसत रहे पूर्व केंद्र मंत्री का पद भी समाल चुके हैं हर्ष विजय गहलोत, पूर्व विधायक है, विधान सबा चुनाव हार गए थे बात करें बीजेपी की तो बीजेपी रतलाम से गुमान सिंग डामोर को टिकेट दे सकती है मौजूद आसांसत भी यही है अगर इनका टिकेट काटा जाता है तो बीजेपी फिर भानू भूलिया की तरफ देख सकती है यह आदिवासी यूवा चेहरा माने जाते हैं बात कर लेते हैं खजुराहों की तो खजुराहों से कॉंग्रेस अपना उमिद्वार नहीं उतार रही है क्योंकि समझोते के तहट के सीट कॉंग्रेस ने समाजवादी पार्टी को दे दी है यानि यहां से समाजवादी पार्टी के उमिद्वार चुनाव लड़ेंगे दिया जा सकता है पूर्व मंत्री भी संजय पाठक रह चुके हैं बीजेपी ने सभी सीटों पर पैनल तयार कर लिया है हो सकता है कि 29 फरवरी को दिल्ली में होने वाली केंद्री चुनाव समीती की बैठक के बाद प्रदेश के कुछ नेताओं के नामों का एलान भी कर दिया या फिर कोई और चेहरा यह पार्टियां उतार सकती है जल्द ही हम सब के सामने आ जाएगा